नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide C S channel में। तो आज से हम लोग चालू करने वाले हैं कंप्यूटर फंडामेंटल कोर्स। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए आज सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं जो कंप्यूटर होता है उसकी डेफिनेशन क्या होती है, कंप्यूटर क्या होता है उसके बारे में थोड़ा देखेंगे, फिर कंप्यूटर के क्या क्या बेनिफिट है उसको देखेंगे, और फिर आगे देखने वाले हैं कि कंप्यूटर यूज करने से क्या क्या घाटा हुआ है, क्या नुकसान होता है, आ, कहने का मतलब जो डिसएडवांटेज है वो देखने वाले हैं। फिर इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं एप्लीकेशंस, जो मतलब कंप्यूटर जो है वो हम लोग कहाँ कहाँ यूज करते हैं मेनली, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं कंप्यूटर की डेफिनेशन जो होती है क्या होती है। तो यहाँ पे इंग्लिश में लिखी हुई है, मैं हिंदी में जो है समझा देता हूँ। तो कंप्यूटर क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है, और वो क्या करता है, कुछ इनपुट लेता है। इनपुट जैसे आप कीबोर्ड, माउस जहाँ से आप वो करते हैं प्रोसेस करता है वो उसको जो आप कीबोर्ड या माउस से देते हैं उसको क्या करता है, इनपुट लेता है और प्रोसेस करता है। फिर उसके बाद क्या करता है, उसको एक आउटपुट देता है। जो आपने कमांड दिया उसको कुछ कीबोर्ड से आपने वन टू थ्री लिखा, वो वहाँ पे क्या हुआ उसको प्रोसेस करा कि जो कीबोर्ड है वहाँ से क्या किया गया है, वन टू और थ्री दिया गया है, तो उसको प्रोसेस करेगा और हमें शो कर देता है। तो इस तरीके से वो होता है। तो क्या होता है, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है और ये कुछ इनपुट लेता है, उसको प्रोसेस करता है और उसका जो प्रोसेस है उसके जो आपने इंस्ट्रक्शन दिया, कुछ काम दिया, उसको प्रोसेस करता है और उसका आउटपुट हमें दे देता है, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और फिर देखते हैं हम लोग बेनिफिट्स क्या है। जब हम लोग कंप्यूटर यूज करते हैं तो उससे क्या क्या बेनिफिट होता है। तो पहला तो ये है कि इंक्रीज योर प्रोडक्टिविटी, मतलब क्या है कि जब आप कंप्यूटर यूज करते हैं तो उससे क्या होता है कि आप जो काम करने की क्षमता है, जो स्पीड है वो बढ़ जाती है। जैसे आप कोई कैलकुलेशन करते हैं, कुछ जोड़ना घटाना और बहुत सारी चीज़ें जो हैं, तो आप ही इसको सेकंड में कर सकते हैं। पर अगर आप खुद से करेंगे तो उसमें बहुत टाइम लगेगा। और भी बहुत सारे काम हैं जो आप कंप्यूटर से बहुत जल्दी कर सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट है इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, मतलब आपको बहुत सारे जो काम है वो आसानी से आप कंप्यूटर के द्वारा कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए कनेक्ट टू द इंटरनेट. तो इसमें क्या होता है, जैसे आप लोग जब से हमारे पास कंप्यूटर आया तो हम लोग क्या होते हैं इंटरनेट से जुड़े रहते हैं, कुछ भी सर्च करते हैं और देख सकते हैं जो भी हमें किसी भी इंटरनेट से जुड़ते ही हम लोग क्या होता है वर्ल्ड में कहीं से भी कुछ भी सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे गूगल का मैंने छोटा सा एग्जांपल लिया, तो यहाँ पे क्या होता है गूगल में जो भी चाहिए सर्च करते हैं, यूट्यूब चलाते हैं, तो बहुत सारा काम जो है वो आप कंप्यूटर द्वारा कर सकते हैं जब आप जो हमारा कंप्यूटर है वो इंटरनेट से कनेक्ट होता है, इस वजह से। तो एक ये बेनिफिट है। और मतलब इंटरनेट से कनेक्ट होने के बाद तो आप बहुत सारा कुछ सर्च कर सकते हैं, किताबें पढ़ सकते हैं, और जो आपके पास बुक नहीं है वो आप ऑर्डर कर सकते हैं और बहुत सारे काम हो जाते हैं, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं तो अगला यहाँ पे है जो अगला जो आ, मतलब बेनिफिट्स है वो है स्टोरेज का। स्टोरेज जैसे यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैंने फाइल का एग्जांपल लिया यहाँ पे। तो इसमें क्या होता है कि जैसे अगर आपके पास मान लीजिए कि 2000 लोगों का डाटा रखना है कि उसका आधार कार्ड, आईडी प्रूफ और बहुत सारी चीज़ें, मान लीजिए पाँच पेज का उसका जो डॉक्यूमेंट है वो है जो आपको रखना है किसी फाइल को। तो हर इंसान के पाँच पाँच फाइल करके अगर आपने दो हज़ार लोगों की रखा तो वो आ, कहने का मतलब दस हज़ार पेजेस हो जाएंगे, ठीक। तो दस हज़ार पेजेस आप रखेंगे तो ऐसा बहुत सारा बंडल बन जाएगा, एक दस हज़ार पेज एक रूम में बहुत सारा पूरे एक अलमारी भर जाएगी और जो स्टोरेज है वो मतलब कहने की बहुत ज़्यादा जगह आपकी बेकार हो जाएगी। पर अगर आप कंप्यूटर यूज करते हैं तो आपको क्या करना है, जो भी आधार कार्ड फोटोकॉपी है आप उसको स्कैन कर करके आप रख लेते हैं। जब भी आपको ज़रूरत होती है आप उसका प्रिंट निकाल के दे देते हैं। तो क्या होती है, बहुत सारी जो जगह एक अलमारी की जगह या फिर एक रूम चाहिए पूरी फाइल रखने के लिए हर एम्प्लॉय के लिए, तो आप उसका जो जगह है वो बच जाती है। तो स्टोरेज का बेनिफिट मिलता है आपको, कितनी भी स्टोरेज जो आपकी ज़रूरत है आप एक हार्ड डिस्क लगाएंगे, लिमिट जो है बहुत ज़्यादा हो जाएगी, आप कितना भी रख सकते हैं, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं तो ऑर्गेनाइज डाटा होता है। ऑर्गेनाइज डाटा एंड इंफॉर्मेशन का मतलब ये है कि जब आप जैसे यहाँ पे फाइल रखी हुई है तो अब इसमें से आपको ढूंढना है कि जो पंकज है, मान लीजिए यहाँ पे एक पंकज की फाइल है, अब आपको ढूंढना है पंकज की फाइल, तो आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे ढूंढना है और पूरी यहाँ पे एक बंडल ढूंढेंगे, फिर यहाँ पे ढूंढेंगे, फिर ऐसा, फिर जाके आपको यहाँ पे एक पंकज की फाइल मिलेगी। ऐसा करते करते आपको एक घंटे लग जाएंगे। पर अगर आप जो कंप्यूटर जब से आया तब से हम लोग क्या करते हैं, सीधे एक्सेल में डाटा रखते हैं या फिर कहीं और हम तुरंत सर्च करके एक से दो मिनट में पूरा उसका जो डिटेल है, बायो मतलब बायो है, हम लोग उसका तुरंत निकाल सकते हैं। पर यहाँ पे हम लोग नहीं निकाल सकते कि यहाँ पे पहले ढूंढेंगे तो बहुत सारे नाम आएंगे, फिर आखिरी में यहाँ पे पंकज का नाम आएगा। तो ये जो मतलब कंप्यूटर जब से आया तो हमें ये बेनिफिट हुआ कि जो हमारी फाइलें हैं वो कम हो गई हैं और हमारा जो डाटा है वो स्टेप मतलब ऑर्गेनाइज्ड रहता है, मतलब सिस्टमेटिक ढंग से रहता है, ताकि हमें जब भी ज़रूरत हो तो हम एक बार में सर्च क्वेरी लगा के और तुरंत सर्च कर सकते हैं किसी का भी नाम या फिर कुछ भी डिटेल आपने अगर सेव करके रखी है, ठीक। फिर आगे बढ़ते थे यहाँ पे इम्प्रूव योर एबिलिटीज़, मतलब क्या होता है कि जो आपको जैसे मैंने बताया था यहाँ पे प्रोडक्टिविटी मतलब क्षमता जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि जो आप कंप्यूटर यूज करते हैं तो आपको बहुत सारी फाइलें जो हैं तो आराम से मिल जाती है और भी बहुत सारे जो काम होते हैं, मतलब कहने का कि जो स्पीड है आपकी वो बढ़ जाती है, ठीक। तो ये भी वही एक बेनिफिट है। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं यहाँ पे असिस्ट फिजिकली चैलेंज। इसका मतलब ये है कि जो जैसे यहाँ पे एक मैंने एग्जांपल लिया है तो यहाँ पे देखिए इनके जो हैंड हैं, हाथ हैं वो नहीं है और यहाँ पे पैर भी नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रिक हैंड होते हैं, इनके अंदर कंप्यूटर मतलब जब होता है कंप्यूटर की जो प्रोग्रामिंग होती है, जो प्रोग्राम होता है, कोड होता है, उसके द्वारा ही बनाया जाता है। जो हाथ की जो नसें हैं, नब्स हैं, उनको अच्छे से वो रीड करता है और उसके हिसाब से वो प्रोसेस करता है कि क्या कैसे वहाँ पे कमांड दी जा रही है और आपकी उंगली और हाथ जो है वो काम करने लग जाते हैं। मतलब जो इलेक्ट्रिक हैंड है वो ऐसा काम करेगा जैसे कि आपका नॉर्मल हाथ काम करता है। तो ये कैसे होता है, जब से कंप्यूटर आया उसकी वजह से हमें ये बेनिफिट मिला कि हम लोग ऐसे इलेक्ट्रिक हैंड बना सकते हैं, रोबोट्स बना सकते हैं जो आपके काम आसानी से कर सकते हैं, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कीप योर इंटरटेन्ड।
तो इसका मतलब ये है कि जैसे आप जब से यहाँ पे कंप्यूटर आया तो आप मूवी देख सकते हैं, कुछ भी कहने का मतलब शो एंजॉय कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें आप यूट्यूब चलाते हैं। तो जब से कंप्यूटर आया है तो आप मतलब वर्ल्ड से जुड़ गए हैं और आपको जो भी चाहिए आपको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, सीडी खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करते हैं, सीधे आप सर्च करते हैं, कोई मूवी देख सकते हैं और कोई भी शो देख सकते हैं। आप घर में बैठ के आ, मतलब पूरा इंटरटेन का जो है मज़ा ले सकते हैं। तो ये कैसे हुआ, जब से कंप्यूटर आया तब से हुआ, वरना आपको वहाँ जाके सीडी खरीदनी होती है, फिर सीडी घर में लाओ, फिर उसको चलाओ और एक दो साल में मतलब वो सीडी कहाँ गई कुछ पता नहीं है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कितनी भी पुरानी मूवी हो आप सर्च करके और देख सकते हैं। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं, help to automate and monitor. तो इसका मतलब ये है कि जो आ, बहुत सारा जो इनोवेशन होता है, जैसे कुछ कार बनती है, कुछ वो होता है, तो उसमें क्या होता है बहुत सारे रोबोट बनाए जाते हैं। रोबोट होते हैं जो एक इंसान का काम करते हैं। यहाँ पे देखिए एक कार असेंबल हो रही, ये यहाँ पे छोटा सा मैंने एग्जांपल जो लिया इसमें, तो जो कार बन रही है तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे रोबोट लगे हुए हैं। ये क्या कर रहे हैं, कार को असेंबल कर रहे हैं, नट बोल्ट और जो बहुत सारी चीज़ें पार्ट हैं वो जोड़ रहा है। तो जो एक इंसान काम करता है उसकी जगह पे ये मशीनें आती हैं जो क्या करती हैं, बहुत जल्दी जल्दी आपका जो काम है वो कर देती हैं। आपको बस एक बार ऑन करना है और कमांड इंस्टार्ट कर देना है, तो जो भी आपका कमांड है उसको वो कंप्लीट करके दे देता है। और मॉनिटर का मतलब यही है कि जो आप कैमरा देखते होंगे कहीं एग्रीकल्चर फील्ड में देखते होंगे, तो एग्रीकल्चर में भी ऐसे ही होता है कि आपका जो आ, कहने का मतलब है कि पेड़ के ऊपर नज़र रखना, कहीं पेड़ में कुछ वो नहीं है। और कंप्यूटर में मतलब कहा जाए तो आप कैमरा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप मॉनिटर करने के लिए यूज़ करते हैं। तो सीसीटीवी कैमरा और ये सब एग्जाम्पल है। तो ये आपको समझ में आएगा। ऑटोमेट का मतलब ये है कि बहुत सारे रोबोट से जो हैं वो ऑटोमेटिक आपका काम जो है वो कर देते हैं। फिर होता है सेव टाइम। सेव टाइम कैसे, जो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लगभग 20 लोग लगने वाला काम जो है वहाँ पे एक मशीन कर रही है और ये फटाफट करती है। इसको डर नहीं होता कि ये टूट जाएगी, लग जाएगी, तो ये आराम से नहीं करती, ये फटाफट काम करके आपको दे देती है। तो इससे क्या होता है, आपका जो समय है वो बच जाता है। बहुत सारा काम जो रोबोट्स कर सकते हैं वो आप, आप दूसरा काम कर सकते हैं उसी टाइम पे। तो ये भी एक बेनिफिट है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला आता है डिसएडवांटेजेस, मतलब जो हम लोग कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो उससे क्या घाटा होता है, क्या नुकसान होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे है टू मच सिटिंग। तो टू मच सिटिंग का मतलब ये है कि अभी जैसे मैं कंप्यूटर पढ़ा रहा हूँ आपको, ये समझा रहा हूँ, तो इसमें क्या हो रहा है, मैं बहुत देर से बैठा रहता हूँ, फिर उसको वो रिकॉर्डिंग करूँगा, फिर एडिट करूँगा, फिर वीडियो अपलोड करूँगा, ऐसे करते करते बहुत ज़्यादा मैं बैठा रहूँगा। तो क्या होगा कि मतलब कंप्यूटर अगर यूज करना है आपको तो बहुत ज़्यादा आपको बैठे रहना है, काम करना है। तो जैसे यहाँ पे मैंने छोटा सा एग्जांपल लिया है, तो यहाँ पे आपको मोटापा होगा और बहुत सारी जो डायबिटीज़ वाली बीमारियाँ हैं, डायबिटीज़ तो खाने से होती है, पर मतलब ऐसी बहुत सारी जो बीमारियाँ हैं तो वो होंगी, क्योंकि आप दिन भर बैठे रहते हैं, फिर घर जाके आप अगर जॉब करते हैं तो दिन भर कंप्यूटर में काम करेंगे, फिर जाके घर में सो जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि आपको कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी होगी नहीं और आप धीरे धीरे बहुत सारी बीमारियों के शिकार हो सकते हैं। तो ये एक डिसएडवांटेज है कि जब आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो आपको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती हैं, क्योंकि वहाँ पे दिन भर बैठे रहना पड़ता है।
फिर आता है यहाँ पे आई स्ट्रेन। तो आई स्ट्रेन का मतलब यही है कि आँख में जलन और बाकी चीज़ें जो है, जब आप दिन भर कंप्यूटर चलाएंगे, और ये देखिए यहाँ पे स्मार्टफोन का दिखाया गया, स्मार्टफोन भी कंप्यूटर का एग्जांपल है। तो आप जब मतलब कहने कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो बहुत सारा जो आँख में जलन, आँखों की बीमारियाँ जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये सारी आपको हो सकती हैं। तो ये एक डिसएडवांटेज है, अगर आप कंप्यूटर बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो ये आपको हो सकता है। फिर आता है short attention and spend too much multitask. तो ये क्या है कि आप जो है तो इस शॉर्ट अटेंशन का मतलब यही है कि आप थोड़ी थोड़ी ध्यान नहीं लगते, आप बहुत कंटिन्यू काम करते हैं और बहुत सारे काम होते हैं कंप्यूटर में, आप एक चीज़ नहीं होता, मैं वीडियो बनाऊंगा तो वीडियो सीधे नहीं डालता हूँ, उसमें एडिटिंग हो जाती है, बहुत सारे काम होते हैं। तो आपको क्या होता है, एक बार में नहीं होता, उसमें बहुत सारे मल्टीटास्किंग करना पड़ता है, एक बार स्टेप बाय स्टेप बहुत सारी प्रोसेस होती है, वो आपको करना होता है। तो इससे क्या होगा कि बहुत सारी मल्टीटास्किंग हो जाएगी, बहुत सारे काम होते हैं कंप्यूटर के अंदर, एक आ, मतलब कहने का एक ही काम नहीं होता, बहुत सारा होता है, फाइल बनाना, फाइल एडिट करना, सेव करना, उसको सर्च करना, और बहुत सारे काम जो होते हैं वो आप मल्टीटास्किंग होती है कंप्यूटर में, ताकि ताकि आप जो प्रोडक्टिविटी हो, स्पीड जो है वो बढ़ जाती है। पर आ, बहुत सारा काम करते करते आपको जो दिमाग है वो थक जाता है। तो यही शॉर्ट अटेंशन और ये स्पैन जो लिखा हुआ है, इसका यही मतलब है कि आप बहुत सारे जब काम करते हैं तो उससे क्या होता है, जब आपको दिमाग है वो बराबर काम नहीं कर पाता है। ठीक, तो समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं। तो अगला आता है यहाँ पे potential potential to of loss of privacy. ठीक, इसका मतलब ये प्राइवेसी मेन इस पे पॉइंट करते हैं आप। तो प्राइवेसी का मतलब ये है कि जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ऐसे छोटा सा मैंने एग्जांपल लिया है, तो यहाँ पे एक, यहाँ पे दो लड़कियाँ हैं, इनके ऊपर बहुत सारे कैमरे नज़र रख रहे हैं। ये जनरली होता नहीं है, पर ये एक्चुअल में होता है हमारे देश में और कहीं भी होता है। क्या होता है कि जब से हम लोग क्या करते हैं, मोबाइल ले लेते हैं, स्मार्टफोन लेते हैं, देखते होंगे उसमें कैमरा अलाउ मांगता है, हम लोग अलाउ कर देते हैं, क्या होता है पूरा चौबीस घंटे कैमरा ऑन रहता है, हम लोग को दिखता नहीं कि कैमरा ऑन है या नहीं है। तो वो जो ऐप है हम पे नज़र रखा रहता है। एग्जाम्पल के लिए आपने क्या करा, आ, आपके पास एक व्हाट्सएप है, यहाँ पे मैंने सोच लिया व्हाट्सएप में आपने अलाउ कर दिया है, गूगल क्रोम में अप्लाई कर दिया है, और ऐसे ही आपने टेलीग्राम एग्जाम्पल के लिए इन सभी में आपने अलाउ कर दिया। तो अब ये जो तीन ऐप हैं ये आपके जो कैमरा है वो चौबीस घंटे एक्सेस करेंगे, और जब भी आप देखना होगा कि आप क्या कर रहे हैं वो एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि आपने उसको अलाउ कर दिया है। तो इसके रिगार्डिंग मैं एक और वीडियो बनाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे आ, कोई भी जो स्मार्टफोन का कैमरा है या फिर अलाउ करते हैं तो उससे क्या क्या घाटा होता है। तो फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पे कंप्यूटर देख रहे हैं, तो इसके डिसएडवांटेज देख लीजिए कि जो भी प्राइवेसी आप किसी भी कनेक्ट मतलब किसी से भी जुड़ते हैं, बात करते हैं, तो ये सब क्या होता है, आ, आपकी प्राइवेसी जो है, आपका रिकॉर्ड जो है वो शेयर होता है। ठीक, आप बैंक की ट्रांजेक्शन करते हैं, आपका सी वी वी, अकाउंट नंबर, ये सारी क्या होती है, शेयर होती है। ये सब क्या है, हमारी प्राइवेसी जो सिक्योरिटी है उस पर एक कहा जाए तो घाटा होता है इसमें, डिसएडवांटेज, इसीलिए हमने इसको बोला है। ठीक, फिर आगे करते हैं तो आगे आता है लिमिटेड, रुक जाओ एक बार और बता देते हैं। Can limit learning and create dependency. इसका मतलब क्या है कि आप जो पढ़ाई करते हैं वो धीरे धीरे कम कर देते हैं और जो आप मोबाइल की डिपेंडेंसी वो बढ़ जाती है। कहने का मतलब पहले आप क्या करते थे, एक बुक से पढ़ते थे, रिवीजन करते थे, रीड करते थे। अब क्या कर दिया आपने, एक मोबाइल में देखा, उसमें पाँच मिनट का वीडियो देखा और ख़त्म कहानी। तो ये क्या हो गई, एक लिमिट हो गई। आप पाँच मिनट में ख़त्म करना चाहते हैं, अभी मैं बता रहा हूँ ये हो सकता है दस बीस मिनट का हो, और ऐसे ही बहुत सारे होंगे जो यही चीज़ जो मैं समझा रहा हूँ वो केवल दो से तीन मिनट बता देंगे, तो आपको वो समझ में आएगा कि चलो हटाओ सब, दो तीन मिनट में देख लेते हैं। ये क्या होता है, एक लिमिट कर देता है आपको, पढ़ाई की जो लिमिट है वो ख़त्म कर देता है। आप पढ़ाई ज़्यादा देर तक नहीं कर सकते और वो आपको डिपेंडेंसी दिखाता है। मतलब आप सोचते हैं कि बुक से पढ़ेंगे तो दस पेज पढ़ेंगे तब जाके ये समझ में आएगा, इससे अच्छा अपन यहाँ पे फटाफट पाँच मिनट के वीडियो देखते हैं और ख़त्म। तो ये क्या है, डिपेंडेंसी दिखाता है। आप दिन भर फ़ोन चलाते हैं, कहीं जाते हैं, दिन भर उसी में बिजी रहते हैं, वो क्या है, आपने पूरी उसमें अपनी डिपेंडेंसी दिखा दी है कि आप कहीं भी जाना है, गाना सुनना है, कुछ भी करना है, आप रास्ते पे चल रहे हैं पर आपका ध्यान पूरा स्मार्टफोन पे होता है। तो क्या हो जाती है, हमने एक डिपेंडेंसी दिखा दी वहाँ पे, एक मतलब डिपेंड हो गए हैं फ़ोन पे। तो ये सब एग्जाम्पल हैं, और ये फ़ोन के एग्जाम्पल इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि जो कंप्यूटर है वो भी एक स्मार्टफोन का एग्जाम्पल है। ठीक, सॉरी, जो स्मार्टफोन है वो कंप्यूटर का एग्जाम्पल है। फिर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे time sink and lots of distraction. तो डिस्ट्रैक्शन का मतलब यही है कि जो आ, ये मैंने बताया यहाँ पे कि जब आप फ़ोन चलाते हैं तो आप क्या करते हैं, एक चीज़ के लिए सर्च करते हैं, पढ़ाई के लिए वो क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने लिमिट लर्निंग, आप पढ़ाई के लिए स्मार्टफोन ऑन करते हैं और चलाने लग जाते हैं कुछ और, आप कंप्यूटर सर्च करें कि हमें एक बुक पढ़नी है या फिर आपको कोई स्टोरी निकालनी है, ठीक, तो आप क्या करते हैं कि सर्च करते हैं कोई स्टोरी, धीरे धीरे आप क्या करते हैं दूसरी चीज़ें Facebook सर्च करने लग गए, आप Facebook ओपन कर लिए कंप्यूटर में और कुछ देखने लग गए। तो आपने जो स्टोरी के लिए आपने कंप्यूटर ऑन करा था आपने उसको छोड़ के और कुछ और करने लगे। तो क्या होता है, बहुत सारी डिस्ट्रैक्शन होती है, आप कंप्यूटर मूवी देखने लग गए हैं, गाना सुनने लग गए, कंप्यूटर लिया था किसी और काम के लिए और करने लग गए कुछ और। तो क्या होता है, ये एक डिसएडवांटेज है कंप्यूटर का कि आप लेते किसी और काम के लिए, ऑन किसी और काम के लिए करते हैं और करने कुछ और लग जाते हैं। तो समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं। फिर होता है ये कैन रिड्यूस जॉब. सबसे मेन प्रॉब्लम आज यही चल रही है कि जो जॉब है वो नहीं मिल पा रही। क्यों नहीं मिल पा रही? क्योंकि यहाँ पे जो आपका जो लेबर वर्क है वो काम कौन करता है, रोबोट करता है। जैसे मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया था वहाँ पे पिछले जो हमारे डिसएडवांटेज था, डिसएडवांटेज नहीं एडवांटेज था, जिसके अंदर हमने देखा था कि एक जो रोबोट है वो क्या कर रहा है, दस आदमियों का या बीस आदमियों का काम कर रहा है एक कार को बनाने में। तो अब पिछला जो अभी हमने बताया उसी में देखा होगा आपने। तो वहाँ पे क्या होता था कि एक रोबोट था वो क्या कर रहा था, बीस लोगों का काम अकेले कर रहा था। तो अब बीस लोगों की जरूरत नहीं है, तो ये बीस लोग क्या होंगे, जॉबलेस होंगे, इनको जॉब नहीं मिलेगा। तो बहुत सारे जो कंप्यूटर आने की वजह से बहुत सारी जॉब जो है चली गई। और इसके बाद फिर क्या होता है कि पहले क्या होती थी, हाथ से एंट्री होती थी। अब कंप्यूटर आपको चलाना नहीं आ रहा है तो क्या होगा, आपको छोड़ देगा आपको, मतलब कहने का कि मतलब आपको लेंगे नहीं, आपकी जॉब नहीं होगी। आप भले पढ़े लिखे हैं पर अगर आपको कंप्यूटर नहीं आता तो आपको कंपनी में नहीं रखा जाएगा क्योंकि आपको कंप्यूटर नहीं आता है। तो इससे क्या होगा, आपको जॉब नहीं मिलेगी, तो ये भी एक जॉब की प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक, समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। फिर होता है इंक्रीज जो वेस्ट है वो बढ़ता है और ये क्या करता है हमारे इन्वायरमेंट या कहें तो पर्यावरण में घाटा करनी या नुकसान करता है। तो कैसे करता है, जैसे आपने यहाँ पे देखा, मैंने एक पिक्चर लगाया है, तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे जो कंप्यूटर है वो ख़राब जो है पड़े हुए हैं। तो अब ये कहाँ जाएंगे, ये ऐसे पड़े रहेंगे, धीरे धीरे ले जाके ऐसे कहीं फेंक देंगे। अब वो क्या होगा कि धीरे धीरे पूरे जो पेड़ पौधे हैं उन पे नुकसान करेगा और जो कोई जानवर खाने पीने वाला है वो क्या क्या अगर कुछ खा खा लिया उसको भी नुकसान करेगा, वो भी मरेगा। धीरे धीरे क्या होगा कि हमारा जो प्राकृतिक एनवायरनमेंट है उस पर बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ने वाला है, उससे बहुत ज़्यादा प्रदूषण होने वाला है। प्रदूषण कैसे होगा, अगर आप जला देते तो भी प्रदूषण है, फेंक दिए तो भी प्रदूषण है। तो ये सब जब से कंप्यूटर आए हैं तो ये भी एक प्रॉब्लम आ गई है कि धीरे धीरे जो हमारा इलेक्ट्रिक सिस्टम है या फिर बहुत सारी चीज़ें हैं वो वेस्ट में चली जाती हैं, हम लोग उसको फेंक देते हैं और वो धीरे धीरे जो हमारा एनवायरनमेंट है या प्रकृति है उस पर बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं। फिर आगे है जो ये एंटी सोशल, सबसे ज़्यादा एंटी सोशल और डिप्रेस्ड। तो एंटी सोशल और डिप्रेस का मतलब ये है कि जब आप कंप्यूटर यूज करने लग जाते हैं, आप दिन दिन भर मूवी देखते हैं, आप किसी से मिलना जुलना धीरे धीरे कम कर देते हैं और आप और भी ज़्यादा मूवी देखना चाहते हैं, आपके पास इंटरनेट कम पड़ता है और बहुत सारी जो प्रॉब्लम है वो आने लग जाती है, आप डिप्रेशन में चले जाते हैं, आपको पैसा कम मिल रहा है घर से और ये सारी जो प्रॉब्लम है आप धीरे धीरे ये जब से कंप्यूटर आया है तो लोग बढ़ गया है, क्योंकि आपको डाटा चाहिए और आपको पास डाटा एक जी बी मिल रहा है या दो जी बी मिल रहा है। तो ये सारी जो प्रॉब्लम है ये क्या होती है, डिसएडवांटेज है हमारी कंप्यूटर आने की वजह से। कंप्यूटर नहीं होता तो आप ना डाटा सोचते ना इधर कुछ सोचते, आप अपने काम पे ध्यान देते हैं। पर अब क्या है कि जब से कंप्यूटर आया है तो आप क्या होता है लोगों से बात करना कम कर देते हैं। करते हैं, बहुत सारे लोग अच्छे होते हैं जो मतलब लिमिटेड यूज़ करते हैं, पर क्या होता है कोई कोई बहुत ज़्यादा खो जाता है और वो क्या करता है दिन भर उसी में बैठा रहता है। तो वो क्या होता है कि जो एंटी सोशल या कहें तो लोगों से मिलना जुलना कम हो जाता है और वो डिप्रेशन में ज़्यादा रहता है। ठीक, समझ में आया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर आगे आता है ट्रोल एब्यूज़ और ये सारी चीज़ें। तो ये ट्रोल एब्यूज़ सबसे ज़्यादा होता है आपको, जैसे यहाँ पे मैंने लिया एग्जांपल थोड़ा सा डिप्रेशन दिखाते हुए। तो ये क्या होता है कि आप कोई Facebook व्हाट्सएप जब से आप देखते होंगे कंप्यूटर में ये सब यूज़ करते हैं, तो क्या होता है सबसे ज़्यादा लोगों से बात करते हैं, आप दुनिया भर के लोगों से जुड़ते हैं। अब उसने कुछ बोल दिया उसको लेके आप सोचने लग गए हैं, दो तीन दिन से आपने मैसेज नहीं करा या फिर आ, उसने मैसेज नहीं करा तो आप सोच रहे हैं क्या बात है, मैंने कुछ ऐसा तो नहीं बोल दिया। ये सब क्या होता है एक टेंशन की बात होने लग जाती है। तो अब क्या होता है कि आप डिप्रेशन में चले जाते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। हो सकता है उसने आपको हैरेस करा, बहुत ज़्यादा डराया, आप उसमें भी टेंशन में आ गए। तो ये सब क्या होती हैं कंप्यूटर आने की वजह से हो। जब आप दूसरे को जानते नहीं थे, आप तो बस दस लोगों के बीच में लिमिटेड रहते थे, पर जब से इंटरनेट आया आप क्या हो गए कि लिमिटेड नहीं है, आप पूरी दुनिया में फैल चुके हैं।
तो अब अगर आपको कोई भी कुछ भी बोल सकता है और आपको अगर वो टेंशन हुआ तो आप डिप्रेशन में चले जाएँगे। तो ये ट्रोल और एब्यूज़ वाले हो गए बहुत सारी घटनाएँ, लोगों को डराना और धमकाना, बहुत सारी चीज़ें बढ़ गई जब से हमारा कंप्यूटर सिस्टम स्टार्ट हुआ है। ऐसे ये यहाँ पे एक पिक्चर मैंने लिया है, जो बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं कि पढ़ाई लिखाई कम करते हैं, ऐसे मोबाइल चला चला के दिन भर थक जाते हैं, सो जाते हैं, फिर उठते हैं, फिर मोबाइल चलाते हैं। तो वो हो जाता है, माँ बाप भी चलाते हैं और बच्चे भी चलाते हैं, दोनों मिलके फ़ोन चलाएँगे और दोनों मतलब कोई किसी पे ध्यान नहीं जाएगा। तो इससे भी क्या होता है, बहुत सारा डिसएडवांटेज होता है कि आप जब से फ़ोन आता है आप किसी और पे एंड मतलब माँ बाप से कोई लेना देना नहीं है और बच्चे को आ, मतलब बच्चे को माँ बाप से लेना देना नहीं, माँ बाप को बच्चे से लेना देना नहीं, दोनों एक दूसरे फ़ोन चला रहे, बच्चा परेशान कर रहा है उसको फ़ोन दे दिए भैया तू लगा रहा है उसमें, और खेलने के भी जो टाइम है वो सब ख़त्म हो चुका है। ठीक, तो ये सब प्रॉब्लम आ रही है। ठीक, समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं। फिर होता है heavy reliance in the workforce. तो इसके लिए क्या चाहिए, आप कंप्यूटर रखते हैं, कंपनी अगर आपने खोला है तो अगर आप नॉर्मल पहले यूज करते थे तो कम लोगों की ज़रूरत होती थी, कम लोगों की ज़रूरत होती थी मतलब पहले एक पढ़ा लिखा कोई भी आप ला लेते थे बंदा जो कंप्यूटर वो मतलब एंट्री करके किसी फाइल में रख देता था। पर अब क्या हो गया, जब से कंप्यूटर आया तो क्या चाहिए आपको, ज़्यादा लोग चाहिए, जो कंप्यूटर के लिए अलग लोग चाहिए, कागज़ के लिए अलग चाहिए। आप देखे होंगे लाइब्रेरी होती है तो लाइब्रेरी में क्या होता है, एक रजिस्टर होता है, तो उस रजिस्टर में पहले एंट्री होगा पूरा, फिर रजिस्टर के बाद कहाँ जाएगा, कंप्यूटर में। फिर उस रजिस्टर से क्या करेगा, एक इंसान बैठा रहेगा डाटा एंट्री करने वाला, वो क्या करेगा, इस कंप्यूटर में एंट्री करेगा। ठीक, तो ये इसके लिए एक इंसान चाहिए जो यहाँ पे फाइल के लिए बैठा रहे एंट्री करने के लिए, फिर दूसरा इंसान चाहिए जो यहाँ पे एंट्री करे। तो धीरे धीरे क्या होता है कि आपको ज़्यादा टीम चाहिए, ज़्यादा वो चाहिए, क्योंकि आपको सोशल मीडिया और ये सारी चीज़ें में भी एक्टिव रहना है और ऑफलाइन में भी दोनों काम करना है। तो ये धीरे धीरे आप जो वर्क फोर्स है, जो टीम है, वो बढ़ती जाएगी क्योंकि कंप्यूटर आ गया। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान देना पड़ता है। तो ये भी एक डिसएडवांटेज है कि जब से कंप्यूटर आया तो कंप्यूटर के लिए अलग और नॉर्मल एंट्री के लिए अलग, सब चीज़ भीड़ जो है आपकी कंपनी में बढ़ जाती है। ठीक, तो ये भी एक डिसएडवांटेज है। आगे बढ़ते हैं, फिर होता है एप्लीकेशंस। तो एप्लीकेशंस में मेन यही है कि हम लोग कहाँ कहाँ यूज करते हैं। तो पहला है होम। होम में मतलब घर में यूज करते हैं, कहीं मीटिंग करना है घर में बैठ के और कुछ भी करना है आप घर बैठे कर सकते हो। कोई वर्क फ्रॉम होम चल रहा है अभी फिलहाल लॉकडाउन में, तो ये ऐसे करके आप वर्क फ्रॉम होम और बहुत सारा जो काम है आप घर से कर सकते हैं। मूवी देखना है, कुछ डाउनलोड करना है, कुछ रिसर्च करना है, सर्च करना है, ये सब आप घर पे भी करते हैं। तो ये एक बेनिफिट है, ये बेनिफिट तो नहीं है, मतलब कहा जाए तो बेनिफिट भी है और ये यूज होने वाला है, ये एप्लीकेशन है। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है मेडिकल फील्ड। मेडिकल फील्ड में जैसे यहाँ पे छोटा सा एग्जांपल है, यहाँ पे कंप्यूटर हो जा रहा है, यूज हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे इनका जो ट्रीटमेंट है वो चल रहा है। कुछ जो भी बहुत सारे फील्ड है मेडिकल में, कोई ऑपरेशन करना है और बहुत सारे जो काम है यहाँ पे आप देखे होंगे कि कोई कैंसर का इलाज हो गया और जैसे अभी मैंने हाथ वाला एग्जांपल लिया था, किसी का हाथ कट गया, उसमें हाथ लगाना है, तो ये सारा जो है मेडिकल फील्ड में कंप्यूटर जो है वो यूज हो रहा है। तो ये आपको समझ में आया होगा। फिर आता है इंटरटेनमेंट। इंटरटेनमेंट जैसे आप मूवी देखना है, सो कोई शो देखना है, गेम खेलना है, सबसे ज़्यादा तो इस समय ये ट्रेंड पे है। तो आप अगर गेम खेलना चाहते हो, ये सब क्या है, इंटरटेनमेंट के लिए भी यूज होता है कंप्यूटर। तो आप गेम खेलना चाहते हैं, कोई मूवी देखना चाहते हैं, कोई शो देखना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें आज आराम से आप कर सकते हैं। तो ये सब कहाँ यूज होता है, ये एक एप्लीकेशन है कंप्यूटर यूज करने के लिए। फिर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आता है इंडस्ट्री। इंटरटेनमेंट हो चुका है, इंडस्ट्री। इंडस्ट्री में जैसे यहाँ पे मैंने एक यहाँ पे पिक्चर लिया है, इसमें देखिए यहाँ पे थ्री डी वो डिजाइनिंग की जा रही है। तो यहाँ पे पहले उसको कुछ भी बनाने से पहले उसका थ्री डी डिजाइनिंग की जाती है, कुछ भी घर बनाने से पहले उसकी डिजाइनिंग होती है। तो ये सब क्या होता है, एक इंडस्ट्रियल फील्ड में आता है। तो इंडस्ट्री में इसी तरीके से यूज होता है। कोई आप कैड सुने होंगे या फिर ऐसे ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं, उसमें क्या होता है, घर बनाने से पहले ही उसका थ्री डी डिजाइनिंग कर ली जाती है कि घर कैसे बनेगा, एक्चुअल बनने के बाद कैसा दिखेगा, ये सारी जो काम होते हैं ये आप आ, कर सकते हैं। तो ये ऐसे इंडस्ट्रियल में होता है। फिर आता है एजुकेशन। एजुकेशन में जैसे आप इस समय चल रहा है work from home, school college, बच्चों को घर में पढ़ाना और ये सारी चीज़ें अभी लॉकडाउन में, तो ये सब क्या है, एजुकेशन में यूज होता है। कोई आ, पहले क्या होता था, अगर आप कुछ समझाया जाता था तो आप बुक से समझाया जाता था, आपको समझ में नहीं आता था। अब क्या हुआ है कि आपको संडे सैटरडे क्या होती है, कुछ ऐसे लैब वर्क होता है जिसमें आपको सिखाया जाता है, आपको दिखाया जाता है। तो पहले सिखाया बस जाता था, अब दिखाया भी जाता है कि पूरी प्रोसेस कैसी होती है। तो इससे क्या होता है कि जो एजुकेशन फील्ड है उसमें वो काफ़ी फ़ायदा होता है। तो ये भी एक एप्लीकेशन है जो एजुकेशन फील्ड है उसमें ऐसे ऐसे यूज होता है कि बच्चों को पढ़ाना है, घर में से पढ़ाना है और उसके बाद उनको वीडियो दिखा के समझाना है। तो ये सारी जो बेनिफिट हैं वो हमें इसमें मिलते हैं कंप्यूटर की वजह से। फिर आगे बढ़ते तो यहाँ पे गवर्नमेंट में होता है। गवर्नमेंट ऐसे से आप कोई भी फॉर्म भरते हैं तो जैसे आधार कार्ड हो गया और बहुत सारी चीज़ें क्या हैं, ये सब कहाँ आती है, गवर्नमेंट फील्ड में आती है। ये सी एस सी, ये कॉमन सर्विस सेंटर है, ये आ, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला अपने इंडिया में ये एक पोर्टल है जहाँ से आप कोई भी कॉलेज का या फिर आ, कोई भी रिचार्ज बिल, एल आई सी, दुनियादारी जो भी बहुत सारी काम है वो आप आसानी से कर सकते हैं ये सी एस सी सेंटर से। तो ये कहा जाए तो एप्लीकेशन है, ये हम गवर्नमेंट फील्ड में यूज होता है। तो ये सब है, आप समझते होंगे कि जो आप फॉर्म भरने जाते हैं कहीं भी, रेलवे का फॉर्म ये वो सब जो है वो गवर्नमेंट फील्ड में आता है। तो गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा ये कंप्यूटर यूज करती है। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है बैंकिंग। बैंकिंग में देखिए यहाँ पे एक एटीएम दिया हुआ है। तो यहाँ पे जब आप कोई एटीएम यूज़ करते हैं वो भी एक कंप्यूटर है, जिसे मैंने बताया था स्मार्टफोन भी एक कंप्यूटर का एग्जांपल है। यहाँ पे एटीएम लगा है, ये भी कंप्यूटर द्वारा होता है। एक सीसीटीवी कैमरा होता है, उसमें भी एक कंप्यूटर सिस्टम होता है। तो ये सारा जो है ये बैंकिंग सिस्टम जो है यहाँ पे यूज होता है। आपका अकाउंट नंबर का आप कहीं से भी ट्रांजेक्शन करते हैं, आपका वहाँ पे एक मेन कंप्यूटर होता है, सुपर कंप्यूटर, उसमें क्या होता है कि आपका पूरा डाटा रहता है और आप उसको जब भी चाहें एक्सेस कर सकते हैं। उसमें पैसा मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, भीम यूपीआई और ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो ये क्या है, बैंकिंग फील्ड में यूज होने वाली चीज़ें हैं। ठीक, समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। फिर अगला आता है बिजनेस। बिजनेस में क्या होता है कि मेनली ये यूज होता है, जैसे आप कोई भी ऑनलाइन शॉप खोलना चाहते हैं, शॉप खोलें और उसको ऑनलाइन करना चाहते हैं, गूगल मैप में कोई जाना चाहता है, आना चाहता है, वो क्या करता है, ऐसे सर्च करता है नियरेस्ट ग्रोसरी शॉप, वो वहाँ पे सर्च करके और पहुँच जाता है। नियरेस्ट टेंपल हो गया और बहुत सारी चीज़ें जो हैं बिजनेस मतलब जो आ, कोई भी आप दुकान खोलते हैं उसका एक लोकेशन में एड्रेस डालते हैं, कोई भी सर्च करके आ सकता है। आप होम डिलीवरी देते हैं और बहुत सारे जो सर्विसेज हैं आप शो करते हैं, आप एक ऐप बनाते हैं, उससे क्या होता है कि सभी लोग कनेक्ट होते हैं और ऑर्डर करते हैं। तो ये सब क्या है, बिजनेस फील्ड में इम्प्रूवमेंट होता है और ये यूज होता है। अमेजॉन हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये बिजनेस फील्ड में यूज होने वाली चीज़ें हैं। ठीक, तो ये आपको पता चला होगा कि बिजनेस में किस तरीके से यूज होता है। फिर आगे आता है ट्रेनिंग में। तो ट्रेनिंग जैसे यहाँ पे ऑनलाइन ट्रेनिंग होती है स्कूल कॉलेज और आ, अभी लॉकडाउन में यही हो रहा था कि जो इंजीनियर हैं या कोई भी है उनकी ऑनलाइन ट्रेनिंग चल रही थी कि ऐसे पढ़ाई करना है, कैसे आपको वो करना है, सॉफ्टवेयर कैसे बनाना है और मीटिंग जो है वो इसी सब सारी चीज़ें क्या होती हैं ये कंप्यूटर द्वारा की जाती हैं। तो वो सही ट्रेनिंग जो है आप वर्कआउट और कुछ भी है आप ऑनलाइन सीधे इंटरेक्ट करके आप तो किसी भी चीज़ की ट्रेनिंग ले सकते हैं। ठीक, आप बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं कोर्सेरा और पता नहीं क्या क्या, उसमें आप कनेक्ट होते हैं, जो आपका मेन इंस्ट्रक्टर है उससे कनेक्ट होके आप आ, जो भी कहा जाए तो सीखना चाहते हैं वो सीख सकते हैं। फिर आता है आर्ट्स। आर्ट्स में कैसे यूज होता है, आर्ट्स में मतलब जैसे कुछ पिक्चर हो गई, आप एडिट करते हैं उसको, बैकग्राउंड चेंज करते हैं और उसका पोस्टर बनाते हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये आर्ट्स फील्ड में आती है। आप डिजाइनिंग करते हैं, उसको प्रिंट करते हैं और बहुत सारे काम जो होते हैं आर्ट फील्ड में होते हैं। आ, कोई भी आप कार्टून बनाते हैं, मूवी बनाते हैं, ये सब क्या होती है आर्ट फील्ड में आता है। आप कार्टून मूवी देखे होंगे तो जो बच्चे देखते हैं तो वो सब क्या है, वो आर्ट फील्ड में आती है। आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं आर्ट फील्ड के लिए, तो ये भी एक बेनिफिट है, आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। फिर आगे आता है इंजीनियरिंग। तो साइंस एंड इंजीनियरिंग में कैसा होता है, कुछ रिसर्च करना है, आप देखते होंगे नासा और बहुत सारी जो बहुत बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रियल हैं, ये सब ये क्या करती हैं computer science के और इनका यूज किया जाता है। इंजीनियरिंग में जैसे आप कोई वेबसाइट बनाना चाहते हैं और जैसे मैंने बताया था सिविल इंजीनियरिंग हो गई, कोई मूव बिल्डिंग बनने से पहले क्या होता है कि उसका एक थ्री डी ओवरव्यू बनाया जाता है, डिजाइनिंग की जाती है पहले उसकी, फिर एक्चुअल बनने के बाद कैसा दिखेगा उसको हम लोग पहले ही डिजाइनिंग करके देख लेते हैं। तो ऐसे कर करके हम लोग बहुत जगह यूज करते हैं साइंस और इंजीनियरिंग में। कोई कोई कुछ रिसर्च करना है, मोबाइल की डिजाइनिंग करना है और कहने का मतलब जैसे इसरो हो गया और नासा हो गया, ये सब क्या करते हैं, बहुत सारा सबसे ज़्यादा साइंस यूज़ करने वाली जो इंडस्ट्री है ये है। तो बस अभी के लिए इतना ही, समझ में आया होगा आपको कि ये कैसे करना है। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें। और अगर आपको कोई क्वेश्चन या सवाल है तो आप ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, ये आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, टेलीग्राम में भी हमसे कुछ भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम सवाल का जवाब देंगे और हो सके तो एक वीडियो बना के आपको सेपरेट में दे देंगे। ठीक, तो धन्यवाद।